नमस्कार, आज हम लोग ईएनटी के एक नए टॉपिक में बात करेंगे Investigations के बारे में। तो हमारा टॉपिक है इन्वेस्टिगेशन इन ईएनटी। तो जहां पर हम बात करेंगे ट्यूनिंग फोर्क के बारे में, प्योर टोन ऑडियोमेट्री के बारे में, हम बात करेंगे टिम्पैनोमेट्री के बारे में, बेरा के बारे में। ये सारे नाम हमारे डेली रूटीन Investigations में आते हैं। हम बात करेंगे ऑटो एकॉस्टिक एमिशन के बारे में। हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ऑटो एकॉस्टिक एमिशन टेस्ट का क्या इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा हम कैलोरिक टेस्ट की बात करेंगे, हम फिस्टुला टेस्ट को समझने का प्रयास करेंगे। तो इतने वाइड लेवल पर हम चर्चा करेंगे और याद रखिएगा कि इसमें tuning fork, pure tone, tympanometry, BERA और ऑटो एकॉस्टिक एमिशन ये सभी के सभी हियरिंग टेस्ट से रिलेटेड हैं, जबकि कैलोरिक टेस्ट और फिस्टुला टेस्ट ये दोनों ही दोनों वेस्टिबुलो, वेस्टिबुलर फंक्शन से रिलेटेड टेस्ट हैं। तो याद रखना है कैलोरिक टेस्ट का किससे संबंधित है, ये बैलेंसिंग से संबंधित है। फिस्टुला टेस्ट किससे संबंधित, संबंधित है, बैलेंसिंग से संबंधित है। तो यहां पर हम सबसे पहले टेस्ट की बात करेंगे ट्यूनिंग फोर्क टेस्ट की। तो हमें पता है कि ट्यूनिंग फोर्क, जिस ट्यूनिंग फोर्क का हम ईएनटी में आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं वो 512 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का होता है। यहां पर हम इस इमेज में अप्रिशिएट कर पाएंगे कि ट्यूनिंग फोर्क के ऊपर ही उसकी फ्रीक्वेंसी लिखी हुई होती है। यहां पर देखिए 512 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का ये ट्यूनिंग फोर्क लिया गया है। याद रखिएगा ट्यूनिंग फोर्क, अ, ईएनटी के लिए बहुत ही आमतौर पर इस्तेमाल होने वाला इंस्ट्रूमेंट है, जिसके मदद से बहुत सारे Investigations किए जाते हैं और इसमें हियरिंग लॉस से संबंधित जानकारी लेने के लिए ट्यूनिंग फोर्क टेस्ट कराया जाता है। इसमें Rinne test, Weber test, absolute bone conduction test, Schwabes test. इसके अलावा जब हम, अ, ईएनटी की बुक्स को देखते हैं तो ईएनटी की बुक्स में ढींगरा में बिंग टेस्ट, गैलीज टेस्ट का भी नाम दिया गया है। तो याद रखिएगा रेने टेस्ट, वेबर्स टेस्ट और absolute bone conduction test, Schwabes, अ, या श्वाब्स टेस्ट जिसे हम कहते हैं। तो उन टेस्ट में से हम आज डिस्कस करेंगे रेनेस टेस्ट के बारे में, वेबर्स टेस्ट के बारे में, जिस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम रेने टेस्ट से और यहां पर इन टेस्ट के बारे में हम आपको बता दें, क्रेनियल नर्व के एग्जामिनेशन में भी हम लोग इस टेस्ट के बारे में पढ़ चुके हैं। RINNE TEST में हम एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन को कंपेयर करते हैं। इसमें स्टेम ऑफ ट्यूनिंग फॉर्क को मैस्टॉइड प्रोसेस पर रखा जाता है और पेशेंट से कहा जाता है कि जब वाइब्रेशन की साउंड आनी बंद हो जाए तो उस समय वो बताएँ। तो यहाँ पर देखिए मैस्टॉइड प्रोसेस पर ट्यूनिंग फोर्क के स्टेम को रखा गया है और जब साउंड आनी बंद हो जाती है तो उसी समय ट्यूनिंग फोर्क को इन्वर्ट करके, यानी उसके जो विंग्स हैं उसके वाइब्रेशंस को कान या ईयर कैनाल के पास ला करके पर्सन को सुनने के लिए कहा जाता है। तो जब मैस्टॉइड प्रोसेस पर स्टेम की मदद से, ट्यूनिंग फॉर्क के स्टेम्स की मदद से आने वाली आवाज बंद हो गई तो तुरंत ट्यूनिंग फोर्क के विंग के वाइब्रेशन को ईयर कैनाल के पास लाया गया। आमतौर पर देखा गया है कि जब मैस्टॉइड प्रोसेस पर साउंड सुनना बंद हो गया था उसके बाद भी एयर कंडक्शन के द्वारा साउंड सुनाई देता है। तो नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, sound is heard longer by air conduction rather than bone conduction. अभी बात ये उठता है कि ऐसा हुआ कैसे, टेस्ट के समय हमें इस तरीके के बेहतर रिजल्ट्स क्यों नॉर्मल कंडीशन में देखने को मिलते हैं। तो याद रखिएगा, मैस्टॉइड एंट्रम पे, यहाँ पर मैस्टॉइड प्रोसेस पर जब हमने रखा तो वो बोन कंडक्शन के द्वारा सीधे तौर पर कॉक्लिया को जाकर के एक्साइट कर रहा था, जबकि जब हमने ईयर कैनाल के द्वारा एयर कंडक्शन की मदद लिया तो इस समय ऑसिकल्स के ऑसिकल, ऑसिकल्स के वाइब्रेशन से जो साउंड एनर्जी थी वो एम्पलीफाई हो जाती है। तो यहाँ वाइब्रेशन के फायदे मिले, इसलिए नॉर्मल पर्सन में एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से बेहतर होता है, क्योंकि एयर कंडक्शन के द्वारा यहाँ पर बोन कंडक्शन में सीधे तौर पर ये, जो भी हमारे स्कल की बोन है उसके द्वारा सीधे तौर पर बोन कंडक्शन में कॉक्लिया को एक्साइट किया गया था। एयर कंडक्शन में हमने टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के वाइब्रेशन, इन सभी ऑसिकल्स के वाइब्रेशन की मदद लिया और उसके बाद कॉक्लिया एक्साइट हुई, इसीलिए साउंड एयर कंडक्शन के द्वारा देर तक सुनाई देती है। मैस्टॉइड एंट्रम पर रखने के बावजूद जब साउंड बंद हो जाती है, फिर हम एयर कंडक्शन की जब मदद लेते हैं तब भी साउंड हमें सुनाई देती है। ये है तरीका RINNE TEST का।
तो RINNE TEST में हमें क्या याद रखना है? नॉर्मल कंडीशन में पॉजिटिव RINNE TEST में एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से बेहतर होता है, जबकि निगेटिव RINNE TEST में, आर का मतलब रेने आप समझ लें, तो निगेटिव RINNE TEST में बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से बेहतर होगा। तो जैसा कि पॉजिटिव कंडीशन यानी नॉर्मल कंडीशन, नॉर्मल कंडीशन में एयर कंडक्शन बेहतर है बोन कंडक्शन से। इसका बेसिक फिजियोलॉजी, इसके बेसिक फंक्शन को मैंने आपको समझाया, जस्टिफाई करने का प्रयास किया है। मैंने आपको बताया कि, अ, जब कभी भी बोन कंडक्शन होता है तो उस दौरान कॉक्लिया सीधे तौर पर एक्साइट की जाती है। तो यहां पर ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई जो कॉक्लिया में पाई जाती है, जिसे हम सेंसरी ऑर्गन ऑफ हियरिंग मानते हैं, उसकी मदद से यहां पर साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है और इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को cranial nerve number 8 higher centre तक पहुंचाता है। तो याद रखिएगा, यहां पर साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, ट्रांसडक्शन होता है वन फॉर्म ऑफ एनर्जी दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में। तो यहां पर देखिए एयर कंडक्शन में मैंने आपको बताया था क्या होता है, एयर के ईयर ऑसिकल्स यहां पर जो भी होंगे वो उनके एम्प्लीफिकेशन का इस्तेमाल होगा, इसीलिए एयर कंडक्शन बेहतर होता है नॉर्मल पर्सन में बोन कंडक्शन की तुलना में, क्योंकि बोन कंडक्शन में सीधे तौर पर बाईपास हो जाता है ईयर कैनाल और बोन से ट्रांसमिट होती हुई कॉक्लिया एक्साइट की जाती है। तो एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन के बीच के डिफरेंस को मैंने इमेज के माध्यम से जो समझाया है उस कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है। और यहां पर, अ, एयर कंडक्शन में सीधे तौर पर आप देख रहे हैं एम्प्लीफिकेशन के वो सारे तरीके जो एक्सटर्नल और मिडिल ईयर से होते हुए साउंड एनर्जी को एम्पलीफाई करके इनर ईयर तक भेजे, जबकि बोन कंडक्शन में आपने देखा बोन कंडक्शन में एम्प्लीफिकेशन नहीं हुआ। अब यहां पर याद रखना है कि एक्सटर्नल और मिडिल ईयर से होकर के गुजरती हुई जो साउंड एनर्जी होती है वो यहां से लेकर के यहां तक पहुंचती है। इस दौरान जो मीडियम ऑफ कंडक्शन है, जो पाथ ऑफ कंडक्शन है, अगर इसमें कोई, कोई प्रॉब्लम है, यानी एक्सटर्नल या मिडिल ईयर में कोई समस्या है, तो इस दौरान साउंड एनर्जी कंडक्ट नहीं हो पाएगी, आगे बढ़ नहीं पाएगी। इसीलिए कहा जाता है कंडक्टिव हियरिंग लॉस। इस बात को हमें याद रखना है, कंडक्टिव हियरिंग लॉस के क्या-क्या कारण हो सकते हैं? तो याद रखिएगा, कंडक्टिव पाथ में अगर कोई समस्या है तो इसकी वजह से ये हो सकता है। इसमें एक्सटर्नल ईयर में कोई दिक्कत हो या फिर मिडिल ईयर में कोई दिक्कत होने पर ऐसा संभव है। तो यहां पर आप देख रहे हैं एक्सटर्नल ईयर और मिडिल ईयर। अब यहां पर जब हम कंडक्टिव हियरिंग लॉस की बात करते हैं तो जो एक्सटर्नल ईयर है उसमें कोई फॉरेन बॉडी हो तो आप समझ सकते हैं कंडक्शन नहीं हो पाएगा। वो फॉरेन बॉडी कुछ भी हो सकती है, वैक्स हो सकता है, फॉरेन बॉडी हो सकती है, फ्यूरंकल हो सकते हैं। फ्यूरंकल, इसके बारे में हम बात करेंगे। इस दौरान कोई स्वेलिंग हो एक्सटर्नल ईयर में, कोई एक्सटर्नल ईयर में मैलिग्नेंट ट्यूमर हो तो भी इस तरीके की दिक्कत हो सकती है कि साउंड कंडक्ट ना हो पाए। मिडिल ईयर में कोई इन्फेक्शन हो, यहां पर मिडिल ईयर में इन्फेक्शन के बहुत सारे कंडीशन हम पढ़ेंगे। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का परफोरेशन भी हो सकता है। बहुत सारे कॉजेज हैं जिसके बारे में आप सोच सकते हैं। इतना ही नहीं, यहां पर जो ईयर ऑसिकल्स हैं वो फिक्स हो जाएं, ईयर ऑसिकल्स का डिस्ट्रप्शन हो जाए, यहां उन सारी चीजों को इमेजिन हमें करना होगा जो यहां से लेकर यहां पर है। यहां के पाथ को हमने पढ़ लिया, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में परफोरेशन हो जाए, ये जो ऑसिकल्स हैं ये टूट जाएं या अपनी पोजीशन से हट जाएं, या फिर ये ऑसिकल्स फिक्स हो जाएं, या फिर यूस्टैकियन ट्यूब, यहां से यहां पर आप देखें यूस्टैकियन ट्यूब ब्लॉक हो जाए, इन सारे कारणों की वजह से कंडक्शन में दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा कॉन्जेनाइटल कॉजेज भी हो सकते हैं जिसके बारे में मेंशन किया गया है। तो आप देखिए कॉन्जेनाइटल मालफॉर्मेशन किसी भी चीज का, मान लीजिए ऑसिकल्स सही तरीके से डेवलप नहीं हुए जिन्हें एम्पलीफाई करना है। इसी तरीके से स्टेप्स, जो स्टेप्स है वो जाकर के फिक्स हो गया हो, मैलियस फिक्स हो गया हो, ये सारी समस्याएं जो कॉन्जेनाइटल मालफॉर्मेशन से रिलेटेड हैं वो भी कंडक्टिव हियरिंग लॉस करा सकते हैं। तो ये फिक्स हो गया हो या फिर स्टेपीज फिक्स हो गया, कॉन्जेनाइटली ही ऐसा देखा गया हो, तो ये मामले भी संभव है कंडक्टिव हियरिंग लॉस के लिए रिस्पॉन्सिबल हों। तो ऐसे मामलों में रिजल्ट्स कैसा आएगा आपको पता होना चाहिए। ऐसे मामलों में कंडक्टिव हियरिंग लॉस में बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन की तुलना में ये ज्यादा अच्छा होगा। अब एक बात होता है sensory neural hearing loss. Sensory neural hearing loss का मतलब यह है कि सेंसरी ऑर्गन में कोई दिक्कत हो या फिर नर्व्स में कोई दिक्कत हो। तो आप देखिए सेंसरी ऑर्गन कौन है? ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। यहां कोई समस्या हो सेंसरी पार्ट में या फिर neural, neural means cranial nerve number eight में कोई दिक्कत हो तो इसकी वजह से सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस हो सकता है। तो जैसा कि अभी हम लोगों ने पढ़ा कंडक्ट, कंडक्शन में समस्या कैसे हो सकती है उसके बारे में पढ़ा। अब हम सेंसरी न्यूरल डिफनेस के बारे में पढ़ रहे हैं। तो इस इमेज को थोड़ा सा जूम करेंगे तो हम हर एक टर्म को ज्यादा बेहतर तरीके से स्पेसिफाई कर पाएंगे। तो यहां पर देखें कंडक्शन डिफनेस, जिसमें मैंने बताया था ईयर कैनाल में वैक्स, ऑस्टियोमाटा ओटाइटिस एक्सटर्ना यानी इन्फ्लेमेशन, ओटाइटिस एक्सटर्ना, इसके बारे में पढ़ना है। यूस्टेकियन ट्यूब के बारे में मैंने बताया था, meatal atresia, chronic otitis media, glue ear, ये सारी चीजें हमें पढ़ना है। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेट हो गया हो, कोलेस्टिएटोमा, ये सारी चीजें हमें पढ़ना है। तो ये कंडक्शन के पाथ में ये दिक्कत होती है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। जब हम सेंसरी न्यूरल डिफनेस की बात करते हैं तो सेंसरी टाइप या न्यूरल टाइप, तो कॉक्लिया जो कि सेंसरी ऑर्गन है, ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई जहां पाई जाती है, इसके आधार पर कॉक्लियर जो सेंसरी लॉस को दर्शाता है उसके बारे में हम देख लें, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कॉक्लिया के बाद यानी ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई के बाद जो न्यूरल पाथ है उसमें कोई समस्या है। तो यहां पर जब इसे समझने की कोशिश करते हैं तो आप देखेंगे कॉक्लिया में यानी सेंसरी पार्ट में दिक्कत है तो इसे सेंसरी डिफनेस कहते हैं, और अगर न्यूरल डिफनेस है जिसे हम कॉक्लिया की बेसिस पर रेट्रोकॉक्लियर कहते हैं, तो इसके कॉजेस क्या हो सकते हैं। तो कॉक्लिया में कोई दिक्कत है यानी सेंसरी ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई में कोई दिक्कत है, इस ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई के पार्ट में कोई दिक्कत है, कॉक्लिया में कोई दिक्कत है, इसका कॉज क्या हो सकता है। जबकि नर्व में कोई दिक्कत है तो उसको हम बाद में समझेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं ट्रॉमा, वायरल इन्फेक्शन कॉक्लिया में, सिफिलिस, टीबी जो कॉक्लिया को प्रभावित कर सकता है। इसी तरीके से बहुत सारी चीजें हैं, Meniere's syndrome, congenital cochlear deafness, ये सारी चीजें हमें पढ़ना है। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में जान लें। मेनियर्स सिंड्रोम जो कि कॉक्लिया के डिसफंक्शन की वजह से होता है, वो कॉक्लिया या कॉक्लियर टाइप ऑफ डिफनेस या सेंसरी न्यूरल डिफनेस का कॉक्लियर टाइप के बारे में जानकारी देता है। इसके बाद जब हम बात करते हैं यहां कॉक्लियर के बाद रेट्रोकॉक्लियर की, तो रेट्रोकॉक्लियर में एकॉस्टिक न्यूरोमा जो कि नर्व्स में समस्या होने की वजह से हो सकता है, सेरेब्रोपोंटाइन एंगल में कोई ट्यूमर हो या फिर सेंट्रली हर्पीज जोस्टर का इंफेक्शन हो गया हो, तो इसके कारण सेंसरी न्यूरल डेफनेस संभव है। तो इस इमेज से हम समझ सकते हैं सेंट्रल पार्ट में सेंसरी ऑर्गन या न्यूरल पार्ट, न्यूरल पार्ट के किसी भी पोजीशन में या तो इसके ट्रैक के किसी भी जगह पर सेंट्रल लेवल से लेकर इस पेरिफेरल लेवल तक कहीं पर भी नर्व में कोई दिक्कत है, इसलिए सेरेब्रोपोंटाइन एंगल तक हम लोगों ने ट्यूमर की बात किया, वहां किसी इंजरी की बात किया। तो यहां पर रेट्रोकॉक्लियर कॉक्लियर इसको हमें समझना है। कंडक्टिव हियरिंग लॉस और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस, इसके बारे में जानकारी होना चाहिए। मैंने आपको बताया था सेंसरी न्यूरल दो पार्ट से मिलकर के बना है, इसलिए इसका सेंसरी लॉस होता है तो उस दौरान कॉक्लियर इसको डिफनेस कहते हैं, और न्यूरल लॉस इस जिसमें क्रैनियल नर्व नंबर एट या उसका पूरा का पूरा ट्रैक कहीं पर भी प्रभावित हो सकता है। चूंकि कॉक्लिया के आगे का मामला, इसलिए इसको रेट्रोकॉक्लियर हियरिंग लॉस कहा जाता है। इसको मैंने आपको बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास किया है। तो हम लोगों ने RINNE TEST, RINNE TEST में बोन कंडक्शन और एयर कंडक्शन के कॉन्सेप्ट को समझा और हम लोगों ने इस आधार पर बहुत सारे कंक्लूजन बनाने का प्रयास किया है। अब ध्यान रहे कि अगर एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन के कंपैरिजन में बेहतर है तो ये दो चीजें हो सकती हैं। ये पॉजिटिव RINNE TEST है और इसके पॉजिटिव RINNE TEST के दो कंक्लूजन हो सकते हैं, या तो ये नॉर्मल स्टडी है या फिर सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में भी ऐसा हो सकता है। तो आप देखेंगे AC is greater than BC और इस दौरान पॉजिटिव रिजल्ट है, तो आप देखेंगे ये ट्रू पॉजिटिव हो सकता है नॉर्मल स्टडी में और फॉल्स पॉजिटिव हो सकता है SNHL में। तो याद रखिएगा ये ट्रू पॉजिटिव कब होगा नॉर्मल स्टडी में, और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में ये फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट दिखाएगा। इसी तरीके से बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन के कंपैरिजन में ज्यादा है तो ये नेगेटिव RINNE TEST है और ये true negative conductive hearing loss में देखने को मिलता है। इसके अलावा false negative RINNE TEST dead ear में भी देखने को मिलता है। तो हमें इसके कॉन्सेप्ट को समझना है। नेगेटिव RINNE TEST truly कब मिलेगा तो कंडक्टिव हियरिंग लॉस में मिलता है, और फॉल्स जैसा हम बायोस्टैटिक्स में, सॉरी पीएसएम में हम कई बार पढ़ते हैं ना, फॉल्स पॉजिटिव ट्रू पॉजिटिव टेस्ट, तो उसके आधार पर जो कॉन्सेप्ट है उसी को हम यहाँ पर लगाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ट्रू नेगेटिव कब होगा? कंडक्टिव हियरिंग लॉस में ये रिजल्ट। और इसी तरीके से पूछा जाए फॉल्स नेगेटिव, ये रिजल्ट फॉल्स नेगेटिव कब कहलाएगा? जब डेड ईयर की कंडीशन होगी। अब इसके बाद हम चर्चा करेंगे WEBER TEST, जिसमें हम वर्टेक्स पर ट्यूनिंग फोर्क को रखते हैं और इस दौरान हम बोन कंडक्शन को चेक करने का प्रयास करते हैं और इस दौरान नॉर्मल स्टडी के दौरान इक्वल कंडक्शन दोनों ईयर में होता है। अब यहां पर हम नॉर्मल स्टडी में देखते हैं कि दोनों ही साइड में, यहां नॉर्मल पर्सन में दोनों ही साइड में इक्वली यहां पर देखिए बोन कंडक्शन हो रहा है, इसलिए किसी भी साइड में नॉइज ज्यादा नहीं सुनाई देगी, किसी भी साइड में लेटरलाइज नहीं होगी। लेकिन अगर पर्सन में कंडक्टिव हियरिंग लॉस है तो आप देखेंगे यहां पर जब वर्टेक्स पर ट्यूनिंग फॉर्क को बजा करके रखा जाता है तो यहां आप इस चीज को जूम करके देखें तो ये इस रीजन में कंडक्शन नहीं हो पा रहा है। कंडक्शन नहीं हो पा रहा है, इसलिए एयर कंडक्शन नहीं हो पा रहा है। आप देखिए एयर कंडक्शन नहीं हो पाने के कारण केवल बोन कंडक्शन यहां संभव है। तो इसके कारण वर्टेक्स पर रखने पर आवाज ज्यादा बेहतर सेम साइड में जिधर प्रॉब्लम है उधर की ओर सुनाई देती है। इसीलिए कहा जाता है कि कंडक्टिव हियरिंग लॉस में WEBER TEST उस ओर ज्यादा सुनाई देता है जिधर एयर कंडक्शन नहीं हो पा रहा है। आप देखिए जिधर कंडक्टिव हियरिंग लॉस है उसी साइड में आवाज ज्यादा बेहतर सुनाई देती है, जिधर नॉर्मल कंडीशन है उधर आवाज नहीं सुनाई देती है। ऐसा होता क्यों है? आप समझ सकते हैं कि यहां पर, अ, चूंकि कोई और पाथ है नहीं तो काफी आसानी से ये चीजें पहुंचती हैं और बेहतर सुनाई देता है। आप देखेंगे इधर की ओर लेटरलाइज हो गया है। इसके बाद जब हम सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस की बात करते हैं तो उस मामले में ट्यूनिंग फोर्क को वर्टेक्स पर रखने पर आप देखेंगे लेटरलाइजेशन कहां पर होगा। तो इस चीज को इस इमेज में समझाने का प्रयास किया गया है। आप यहां पर देखें कॉक्लिया पूरी तरीके से डैमेज हो गई है, इसलिए सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में देखेंगे कोई भी वाइब्रेशन यहां बेहतर तरीके से साउंड एनर्जी आगे ट्रांसमिट नहीं हो पाएगी, जबकि दूसरे साइड जहां पर कॉक्लिया हेल्दी है उस साइड में वाइब्रेशन ज्यादा बेहतर तरीके से सुनाई देगा। तो यहां पर WEBER TEST करने पर lateralisation same sorry lateralisation opposite side में हुआ है।
तो लेटरलाइजेशन जब हमें पता चलता है तो हम देखने का प्रयास करते हैं कौन सा साइड बेटर हो सकता है। इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए मैंने इमेज की मदद लिया है और उसके रिजल्ट को आपको याद रखना है। सेंट्रलाइज्ड यानी किसी भी साइड में शिफ्टिंग नहीं हुई, तो ये नॉर्मल स्टडी है, नॉर्मल पर्सन की फाइंडिंग ऐसी होगी जिसमें किसी भी साइड में सेंट्रलाइज्ड रिजल्ट मिलेगा, किसी भी साइड में लेटरलाइज नहीं होगा। लेटरलाइज्ड अगर है तो रिजल्ट बताता है कि किसी एक साइड में समस्या है। अब रिजल्ट को कैसे हम समझ सकते हैं, तो अगर लेटरलाइज नहीं है यानी दोनों ही साइड में इक्वली सुनाई दे रहा है, इस तरीके से आप एरो बना सकते हैं। तो ये सेंट्रलाइज को इस तरीके से हम कह सकते हैं, राइट और लेफ्ट दोनों ही साइड में इक्वल वाइब्रेशन सुनाई दिया है, तो यहां कोई लेटरलाइजेशन नहीं, दोनों ही साइड में एरो है, ये सेंट्रलाइज्ड कंडीशन है। लेटरलाइज्ड, अब इसको देखते हैं, लेटरलाइज्ड में कोई एरो या तो लेफ्ट के साइड में या फिर राइट के साइड में शिफ्ट होते हुए अपने बारे में जानकारी देगा। तो इस दौरान लेटरलाइज्ड हुआ है, लेटरलाइज्ड है तो यानी पैथोलॉजिकल कंडीशन है। तो आप सेंट्रलाइज के बारे में समझ सकते हैं कि जब दोनों ही ईयर नॉर्मल होंगे तो उस समय हमें लेटरलाइजेशन नहीं देखने को मिलेगा, कोई रिजल्ट में लेटरल, लेटरलाइजेशन नहीं होगा। लेटरलाइजेशन कब देखने को मिलता है, तो इसमें दो चीजें हो सकती हैं, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस हो सकता है, और आप देखेंगे सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में WEBER TEST अपोजिट साइड में जाता है, ये चीज मैंने आपको बताया था। तो यहां आप देख सकते हैं सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में क्या हो रहा है, आप इस चीज को समझें। यहां ये राइट ईयर है, ये लेफ्ट ईयर है, और पर्सन कह रहे हैं कि लेफ्ट ईयर में वो ज्यादा बेहतर तरीके से सुन पा रहे हैं, जिधर वो ज्यादा बेहतर तरीके से सुन पाते हैं उधर की ओर एरो कर दिया जाता है। तो ये ज्यादा बेहतर सुनाई दे रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि sensory neural hearing loss right ear में है, यानी WEBER TEST यानी जो लेटरलाइजेशन है वो हेल्दी साइड में होगा सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में। तो इसलिए आप याद रखिएगा सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में जहां डिफेक्ट है उससे अपोजिट साइड में लेटरलाइजेशन हो रहा है, लेटरलाइजेशन इधर हो रहा है यानी राइट साइड में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, जबकि आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से आप कह सकते हैं कि लेफ्ट वाला नॉर्मल है, जबकि अगर एरो इससे अपोजिट है, यहां पर देखिए एरो इस ओर कह रहा है, एरो में कहा जा रहा है राइट साइड में ज्यादा बेहतर सुन रहे हैं, तो उसका सीधा सा मतलब हुआ कि नॉर्मल साइड है राइट वाला और लेफ्ट साइड में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में लेटरलाइजेशन नॉर्मल साइड की ओर होता है, यानी अपोजिट साइड की ओर होता है। कंडक्टिव हियरिंग लॉस अगर है तो उसकी फाइंडिंग क्या होगी उसको समझ लें। कंडक्टिव हियरिंग लॉस में आप देखेंगे यहां पर सेम साइड में WEBER TEST का लेटरलाइजेशन सेम साइड में होता है। तो आप देखें कंडक्टिव हियरिंग लॉस में अगर लेफ्ट साइड की ओर एरो बना हुआ, इसमें ज्यादा बेहतर तरीके से सुनाई दे रहा है, यानी conductive hearing loss left side में है, लेफ्ट साइड नॉर्मल नहीं है, इस बात को आपको समझना है। तो यहां पर आप देखिए WEBER TEST सेम साइड में जाएगा, ये नॉर्मल नहीं हो सकता है, इसको आपको याद रखना है। इस दौरान डिफेक्टिव कौन सा है, लेफ्ट साइड है, इस बात को याद रखिएगा। ये मैंने काटना भूल गया था, तो ये नॉर्मल नहीं है, इस चीज को आपको याद रखना है। ये सारे पॉइंट क्वेश्चन के रूप में पूछे जाते हैं। लेटरलाइजेशन किधर की ओर होगा, इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। कॉज क्या होता है उसको भी आप समझ लें। यहां पर कंडक्टिव हियरिंग लॉस में मैंने आपको बताया था ना, कंडक्शन का पाथ प्रभावित हो रहा है। ओटाइटिस मीडिया, ओटोस्क्लेरोसिस, कोलियोस्टियोटोमा, सीएसओएम जैसी समस्याओं के बारे में हमें पढ़ना है जो कंडक्शन से रिलेटेड होती हैं, कंडक्शन पाथवे को प्रभावित करती हैं। इस दौरान जो लेटरलाइजेशन होते हैं वो इस तरीके से दिखाएंगे जिसमें कंडक्टिव हियरिंग लॉस होगा। सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में जब हम पढ़ेंगे तो इस दौरान हम मेनियर्स डिजीज के बारे में पढ़ेंगे जो कि कॉक्लिया की पैथोलॉजिकल कंडीशन के बारे में बताएगा, जबकि अकॉस्टिक न्यूरोमा जो कि रेट्रोकॉक्लियर यानी कॉक्लिया के बाद जो न्यूरल पाथवे होता है उससे संबंधित पैथोलॉजिकल कंडीशन के बारे में जानकारी देगा। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे, आगे समझने का प्रयास करेंगे। तो वन बाय वन करके हमें ईएनटी में ये जो भी Investigations की फाइंडिंग है उसको याद रखना है। अब चलिए एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मान लीजिए किसी पर्सन के RINNE TEST की फाइंडिंग है जिसमें, अ, राइट ईयर में एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से ज्यादा बेहतर है, जबकि लेफ्ट ईयर में भी एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से ज्यादा बेहतर है। तो इस तरीके की फाइंडिंग है और WEBER TEST में आपको लेटरलाइजेशन लेफ्ट साइड की ओर मिल रहा है। क्या ऐसा पॉसिबल है? तो इस तरीके की कंडीशन हमें देखना होगा कि इस तरीके की फाइंडिंग कैसे संभव हो सकती है। दोनों ही साइड में एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से ज्यादा बेहतर है और इसके बावजूद लेटरलाइजेशन हो रहा है लेफ्ट की ओर, तो ये कैसे संभव है? तो आप समझ सकते हैं कि राइट साइड में, राइट साइड में या तो नॉर्मल स्टडी है या फिर सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस हो सकता है जिसकी वजह से ऐसा हुआ हो। तो आप देखेंगे सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस बहुत रेयर केस में ऐसा संभव है। तो यहां पर आप देखेंगे कि ये एक संभावना बनती है, तभी इस तरीके का एक टिपिकल क्वेश्चन पूछा गया है। आमतौर पर ये नॉर्मल स्टडी में है, लेकिन नॉर्मल अगर स्टडी होती तो लेटरलाइजेशन नहीं होना चाहिए था। लेटरलाइजेशन हुआ है, इसका मतलब sensory neural hearing loss comparatively यहां पर देखने को मिला हुआ होगा, तभी यहां एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से ज्यादा बेहतर है। तो ऐसे मामले में आप कह सकते हैं कि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में ही जो WEBER TEST की फाइंडिंग होती है वो अपोजिट साइड में लेटरलाइज हो जाती है। तो आप सीधे तरीके से कह सकते हैं कि राइट साइड में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है और लेफ्ट साइड में नॉर्मल ईयर है। इस तरीके की फाइंडिंग सोच सकते हैं। तो राइट ईयर में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है और left side left ear normal है। इस क्वेश्चन को पॉज करके आप एक बार सोचने का प्रयास करिएगा। बिना फंडामेंटल्स क्लियर हुए आप नहीं पढ़ सकते हैं इसे। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि क्रेनियल नर्व एग्जामिनेशन, मैंने न्यूरोलॉजी का एक लेक्चर बनाया है, उसमें एट्थ क्रेनियल नर्व से रिलेटेड मैंने टेस्टिंग के बारे में बहुत सारे जो तरीके हैं उसको डिटेल में समझाने का प्रयास किया है। यहां पर एक और फाइंडिंग पर बात करें हम, जिसमें कहा गया हो कि राइट साइड में एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से बेहतर है और लेफ्ट साइड में बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से बेहतर है, और इस दौरान लेटरलाइज्ड हो रहा है लेफ्ट की ओर। तो आप समझ सकते हैं यहां पर कंडक्टिव डेफनेस है, कंडक्टिव हियरिंग लॉस है लेफ्ट साइड में, तभी बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से ज्यादा बेहतर है। ऐसे मामलों में कंडक्टिव हियरिंग लॉस में WEBER TEST सेम साइड में लेटरलाइज हो जाता है, यानी यहां पर आ, आप कह सकते हैं कि डिफेक्ट लेफ्ट साइड में है, नॉर्मल राइट साइड में नॉर्मल ईयर होगा, या फिर सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस भी इधर की ओर हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात समझ, समझाना जरूरी है कि एयर कंडक्शन बोन कंडक्शन से ज्यादा दो कंडीशन में हो सकता है, या तो नॉर्मल स्टडी में या फिर सेंसरी न्यूरल डेफनेस में भी ऐसा हो सकता है। दोनों में ही पॉजिटिव RINNE TEST होते हैं, लेकिन याद रखिएगा एक कंडीशन जिसमें नॉर्मल स्टडी है उसमें जो पॉजिटिव RINNE TEST आता है इसे हम ट्रू पॉजिटिव कहते हैं, जबकि सेंसरी न्यूरल डेफनेस में जब ये रिजल्ट आता है तो इसे हम फॉल्स पॉजिटिव कहते हैं। तो याद रखिएगा सेंसरी न्यूरल डेफनेस जिसमें कॉक्लिया प्रभावित अगर हो गई है तो comparatively air conduction bone conduction की तुलना में कंपैरेटिवली यहां पर कहा जा रहा है, एकदम हेल्दी पर्सन के जैसा रिजल्ट नहीं होगा, लेकिन comparatively air conduction bone conduction के तुलना में ज्यादा बेहतर होगा क्योंकि यहां पर सेंसरी न्यूरल डेफनेस है। तो आप समझ सकते हैं कि आ, ऐसा रिजल्ट है तो आप कह सकते हैं ना कि या तो ये ईयर नॉर्मल है या फिर इस ईयर में सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है। तो ऐसे मामलों में एस एन एच एल में WEBER TEST अपोजिट साइड में चला जाता है। तो यानी या तो ये नॉर्मल ईयर है या फिर यहाँ सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि इस साइड में कंडक्टिव डिफनेस है, कंडक्टिव हियरिंग लॉस है, तभी लेटरलाइज्ड इस ओर हुआ है। तो इस तरीके की फाइंडिंग हमें याद रखनी है, कैसे संभव है इसको आप ढींगरा की बुक में भी देख सकते हैं। लेक्चर को थोड़ा सा ढंग से मन से समझने का प्रयास करेंगे तो आप समझ पाएंगे। तो लेटरलाइजेशन लेफ्ट साइड में हुआ तो क्या फाइंडिंग रही उसको आप समझ सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे प्योर टोन ऑडियोमेट्री के बारे में।